हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नहीं दिया गया है लेकिन बताया गया है कि घर से 20 लाग से जादा नगदी के साथ लाखों के जेवराद चोड़ी हुए घर में लगे CCTV कैमरे बंद पड़े हैं पुलिस अब आस पास लगे CCTV कैमरों के फुटेज से पता लगाने का प्रयाज कर रही है चोड़ों ने केवल एक कैमरे को ही छेड़ा है जहां पर अलमारी बर लॉकर है करीब 50 लाग की चोड़ी का अंदेशा है महामंदर थाना अधिकारी सुमेरदान ने बताया कि राजीव नगर इलाके में रहने वाला नंदलाल राटी कुरुश्यमंडी व्यापारी है नस्दीक के आरे नगर में उसके पिता वा अन्य परिजन रहते हैं वो रविवार राट को परिवार सहित अपने पिता के पास आरे नगर वाले मकान पर गया था ये लोग रोजाना वहाँ पर जाते हैं आज सुबा घर पहुचने पर पता चला कि उनके यहां चोरी हो गई है चोरों ने घर के मुखे द्वार के ताले तोड़ने के बाद वीदर के एट कमरे का कुंडा तोड़ा और प्रवेश किया अलमारी वा लॉकर से नगदी वो गयने आदी साफ कर गए घर में CCTV कैमरे लगे है लेकिन वो बंद पड़े है थाना अधिकारी सुमेरदान ने बताया कि अब आसपास लगे CCTV कैमरों में पता लगाने का प्रयास किया जा रहा है इसमें अंदेशा जिताया जाता है कि लाखों की नगदी के साथ लाखों के ही जेवर पार हुए है प्रतम दुरुष्टिया पुलिस इसमें किसी जानकार का हाथ होने से भी इंकार नहीं कर रही है चोरों ने केवल एक कमरे को ही छेडा है अन्य कमरों में प्रवेश नहीं किया है ऐसे में किसी जानकार का हाथ होने का भी संदे बना हुआ है जागरुक टेवी के लिए जोदपूर से मुकेश शीमर की रिपोर्ट